दीपावली के पांच दिवसीय महोत्सव का समापन भाई दूज या यम द्वितीय के दिन होता है। भाई दूज का पर्व दीपावली के दो दिन बाद मनाया जाता है। इस पर्व को यम द्वितीय भी कहा जाता है। इस दिन मृत्यु के देवता यमराज और उनकी बहन यमुना के पूजन का विधान है, जिसके चलते बड़े ही धूमधाम से आज भाई दूज का पर्व शहर में मनाया गया।
राखी की तरह ही ये त्योहार भी भाई बहन को समर्पित होता है। इस दिन भाई अपनी बहनों से मिलने उनके घर जाते हैं। बहनें भाई का तिलक और आरती कर उनकी नजर उतारती है। पौराणिक कथा के अनुसार धर्मराज यम और यमुना भगवान सूर्य और उनकी पत्नी संध्या की संतान थी, लेकिन संध्या देवी भगवान सूर्य के तेज को सहन न कर पाने के कारण अपनी संतानों को छोड़कर मायके चली गई। अपनी जगह अपनी प्रतिकृति छाया को भगवान सूर्य के पास छोड़ गई थी। यमराज और यमुना छाया की संतान न होने के कारण मां के प्यार से वंचित रहते थे, लेकिन दोनों ही भाई बहन में आपस में बहुत प्यार था। शादी होने के बाद धर्मराज यम बहन के बुलाने पर यम द्वितीया के दिन उनके घर पहुंचते थे, जहां यमुना जी ने भाई की सत्कार कर उनको तिलक लगाकर पूजन किया। तब से इस दिन भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है। इसी के चलते आज शहर में बड़े ही धूमधाम से भाई दूज का उत्सव मनाया गया।